Dear students, welcome back. SET series West Bengal की यदि आप इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि अब तक हम लोगों ने तीन पेपर ऑलरेडी एनालाइज कर लिए हैं, 2020, 2018 और 2017 के पेपर टू। आज एनालाइज कर रहे हैं Paper 3 2017 का, जिसमें 75, 75 क्वेश्चन हैं। और इसके बाद यदि मौका मिला तो एग्जाम मुझे बताया गया है 9 जनवरी को है, तो कुछ और एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि ये वीडियो केवल West Bengal SET ही नहीं बल्कि UGC-NET, सॉरी यहाँ पे दो बार यूजीसी आ गया है, UGC-NET और सभी competitive exam even PG Entrance test के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी मेरे स्टूडेंट कुछ ना कुछ इससे फायदा ले पाएंगे। So let us begin West Bengal SET 2017 paper 3 analysis explanation with lots of additional information. इससे पहले कि क्वेश्चन आंसर का दौर शुरू करें, कुछ क्वेश्चन इसमें थोड़े अर्बिट हैं। अर्बिट का मायने आप समझते होंगे यदि आप मेरे साथ बने हुए हैं, मतलब वो ऐसे क्वेश्चन है जिसकी की तैयारी ना आप कर सकते हैं, ना उन क्वेश्चन को डिस्कस करने से आगे आपको कुछ फायदा है, उस पर हम छोड़ देंगे। कुछ क्वेश्चन इसमें आसान है और कुछ बहुत बेहद अच्छे क्वेश्चन भी हैं, सब मिला जुला हुआ है। Okay, first question, resurgence of political theory in order to counter the decline of political theory was backed by. तो ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इसमें से कौन-कौन किन्होंने जो है POLITICAL THEORY के रिसर्जेंस में हेल्प किया। तो आप यदि देखिए तो इसमें जहां पे भी लियो स्ट्रॉ आए वो आपको जरूर लेना है, एक बात आपको ध्यान रखना है, क्योंकि वो एक फिगर है जिन्होंने POLITICAL THEORY के रिवाइवल के लिए बहुत काम किया, वैल्यू को बैक POLITICAL THEORY में लाने के लिए। मैंने बहुत डिटेल में आपको पिछले वीडियोस में बताया है। अब यदि यहाँ पे आप देखें तो इसमें यहाँ पे भी लियो एस्ट्रा हैं और यहाँ भी हैं, लेकिन यहाँ पे डेविड ईस्टन और यहाँ पे जो इसिया बर्लिन के साथ है, इसिया बर्लिन ने भी काफी हेल्प किया था POLITICAL THEORY को, नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को रिवाइव करने में। तो मेरे अनुसार से आप बहुत सेफली जो है आप इसको टिक मार सकते हैं। अब यहाँ पे यदि आपने रिसर्जेंस का देख लिया कि ये लोग हैं, इसमें आप और को भी जोड़ सकते हैं, आना आर्डेंट को भी जोड़ सकते हैं, जॉन रॉल को जोड़ सकते हैं जिन्होंने कि नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को एक जीवन दिया, इवन रॉबर्ट नॉजिक को भी जोड़ सकते हैं, जुर्गन हैबरमास को जोड़ सकते हैं। इन लोगों ने नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को एक बहुत नए मुकाम पे पहुंचाया। तो उसका उल्टा जो है, कौन से थ्योरीज थे जिन्होंने कि जिन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि POLITICAL THEORY या नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY का डिक्लाइन हो गया है, उसमें डेविड ईस्टन को आप ले सकते हैं। वैसे तो ये दोनों जगह आते हैं, मतलब रिवाइवल में भी उन्होंने हेल्प किया था पोस्ट बिहेवियरलिज्म को ले आकर के। पीटर लासलेट जिन्होंने कह दिया political theory is dead, Reimer जिन्होंने कहा कि political theory is in dog house, Robert Dahl उन्होंने भी डिक्लेयर किया political philosophy is dead, Alfred Cobban and Dante Germino. ये याद कर लीजिए, मैंने पहले भी कहा था। सेकंड क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पांच, the observation that consent is created and recreated by hegemony of the ruling stratum in society reflects the philosophical position of। तो यदि आपने ग्राम्स्की को पढ़ा है तो आप इस क्वेश्चन का आसानी से जवाब दे सकते हैं। ग्राम्स्की, एंटोनियो ग्राम्स्की इटली के थे, प्रिजन नोटबुक लिखा था, एक तरह के मार्क्सिस्ट थे, लेकिन उन्होंने एक थ्योरी डेवलप की जिसको कल्चरल हेजेमनी कही है या थ्योरी ऑफ हेजेमनी, जिसमें उनका कहना था कि जो मेन बैटल जो क्लास स्ट्रगल का है वो सिविल सोसाइटी के एरिना में चलता है, जहां पे कि जो बोर्जोजीज या कैपिटलिस्ट क्लास है वो जो आइडियोलॉजी फ्रेम करते हैं या वर्ल्ड व्यू फ्रेम करते हैं वो या नॉलेज जो क्रिएट करते हैं वो जो सबऑर्डिनेटेड क्लास या लेबर क्लास के choice, preference, ideology, world view या उसके सब्जेक्ट होने के एहसास को ही बदल देता है। और वो जो है एक तरह का ऐसा मेंटल डोमिनेंस है जिसमें कि सबऑर्डिनेटेड क्लास मतलब लेबर क्लास सोचता ही नहीं है कि वो सबऑर्डिनेटेड हो रहा है या एक्सप्लॉइटेड हो रहा है। वो, वो सोचता है कि जो हो रहा है वो नेचुरल है, कॉमन सेंस है, वही होना चाहिए। इसको उन्होंने हेजेमनी का नाम दिया है, कल्चरल हेजेमनी। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं हमेशा कहता हूं कि इंडियन कास्ट सिस्टम है, जिसमें हायर कास्ट ने कैसे जो है दलित या अनटचेबल्स पे अपना हेजेमनी जमाया, वही प्रोसेस ग्राम्स्की यहाँ पे आ, जो कैपिटलिस्ट वर्सेस वर्कर क्लास के बीच में देखते हैं। तो ग्राम्स्की है। Which one of the following according to M K Gandhi is correct, मतलब महात्मा गांधी। ये क्वेश्चन <clears throat> डिओंटोलॉजी पे है। There is no relation between ends and mean. Ends and mean का क्या मतलब होता है? आप कुछ करते हैं, उसका एक गोल है। जैसे मान लीजिए कि आप कोई काम कर रहे हैं, ये गोल है, इसके रास्ते अलग अलग हो सकते हैं, तरीके अलग अलग हो सकते हैं, ये सारे उसके मीन्स हैं। तो मीन और गोल या मीन और एंड, गोल को एंड भी कह लीजिए। तो गांधी जी का मानना था कि end and mean are inter related. उनका यह भी मानना था कि केवल एंड या गोल ही पवित्र या इथिकल नहीं होना चाहिए, जो मीन्स है वो भी उतना ही पवित्र इथिकल होना चाहिए। तो ये जो थॉट है कि मीन्स जो है किसी गोल को अचीव करने का वो भी इथिकल मोरल होना चाहिए, इसको डिओंटोलॉजी कहते हैं। तो महात्मा गांधी डिओंटोलॉजिस्ट थे, बिलीव करते थे, इमानुअल कांत भी थे। इसका उल्टा जो है टेलियोलॉजी होता है, जो जैसे मैकियावेली मानते थे या जेरेमी बेंथम मानते हैं कि मतलब एंड जो है वो मैटर करता है, अंत भला तो सब भला, मतलब by what means you achieve end वो मायने नहीं रखता है।
तो इसलिए ये सब गलत है कि एंड जस्टिफाइज द मीन, ये तो मैकियावेली का कहना है, मीन्स आर नॉट इंपॉर्टेंट, ये सब नहीं है, ये टेलोलॉजिकल है, there is no relation between ends mean, ये भी गलत है। और ये तो ये अच्छा क्वेश्चन है। अब आइए reason assertion, Mahatma Gandhi Swaraj is a form of participatory democracy that empowers the masses. तो ये कौन इनकार करेगा, उनका जो कॉन्सेप्ट स्वराज का है हिंद स्वराज में यही है। He believe that under it the weakest should have the same opportunity as the strongest. तो ये भी बिल्कुल सही है और ये इसको एक तरह से एक्सप्लेन भी करता है, इसलिए आप इसको ए कह सकते हैं। जब पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी होगा तो सबको बराबर का मौका मिलेगा, तो वीकेस्ट को भी सेम अपॉर्चुनिटी मिलेगी। Which one of the following ideas of Aristotle influence Machiavelli? Aristotle से तो कौन इन्फ्लुएंस नहीं हुए हैं, एक्सेप्ट यहाँ पे एक मैं दूसरा ला रहा हूँ क्वेश्चन, हॉब्स इन्फ्लुएंस नहीं हुए हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है UGC-NET में कि हॉब्स एक मॉडर्न साइंटिस्ट पहले थे जिन्होंने कि consciously he avoided Aristotle in his social contract theory. लेकिन यदि एरिस्टोटल का आप देखेंगे कि मैकियावेली ने क्या लिया होगा तो आप गेस कर सकते हैं। क्या separation of ethics and politics, मतलब पॉलिटिक्स और मोरालिटी को अलग अलग करना कभी एरिस्टोटल कहेंगे? उनके लिए तो पॉलिटिक्स एथिकल था, तो ये कभी नहीं होगा। State was the highest organisation of human being, ये बिल्कुल सही है, ये मैकियावेली ने एरिस्टोटल से लिया क्योंकि उनके लिए पुलिस जो है वो एक हाईएस्ट ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन है और वो ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जिसमें कि ह्यूमन का फ्लरिशमेंट होता है, यूडेमोनिया मतलब हैप्पीनेस या फुलफिल्ड लाइफ एक इंडिविजुअल केवल पुलिस या स्टेट में ही अचीव कर सकता है। Which one of the following, उन्होंने हिस्टोरिकल मेथड भी उससे नहीं लिया था। Which one of the following book is not authored by Karl Marx. अब इस टाइप के जो क्वेश्चन है बहुत ही रूटीन घिसे पिटे क्वेश्चन होते हैं, आपको कार्ल मार्क्स के बहुत सारे बुक्स को देखना होता है, आसान नहीं होता है। अब ये देखिएगा कि ये सब सब तो उन्होंने लिखा है, लेकिन एंटी डहरिंग जो है ये फ्रेडरिक एंगल उनके दोस्त ने लिखा है। अब ये पकड़ पाना डिफिकल्ट होता है, इसलिए इस टाइप का क्वेश्चन डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है। अब यहाँ ये ग्रेट लीप फॉरवर्ड, ये दूसरी तीसरी बार पूछा जा रहा है, ये मैंने पहले जो आपके वीडियो थे उससे ही यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया। ये तीनों याद कर लीजिए। माओ जेदांग का जो तीन जो रिवोल्यूशन है, पहला 56 57 में है द हंड्रेड फ्लावर्स कैंपेन, एक तरह का पॉलिटिकल लिबरलाइजेशन कि तुम कुछ भी बोलो जो भी तुम्हारे अगेंस्ट सरकार ही क्यों ना हो। और फिर 1958 में सेकेंड फाइव ईयर प्लान के टाइम में ग्रेट लीप फॉरवर्ड लेकर के आए, जिसपे ये क्वेश्चन है जिसमें कहा गया कि the second five year plan launch by Mao to boost economic growth. कहा गया कि तीन साल का मेहनत कर लो फिर हजारों साल का जो है आराम, इस टाइप का। एंड देन लास्ट में दस साल का उन्होंने ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चरल रिवोल्यूशन लाया, जिसकी काफी बुराई की जाती है। इसमें कई हजारों लोगों को जो है इस कल्चर के नाम पे मार दिया गया, पर्जिंग, मतलब कि हम अपने कल्चर को शुद्ध कर रहे हैं जो कम्युनिस्ट विचारधारा से अलग है। तो ये माओ जेदांग का ये तीनों याद कर लीजिए।
एट नंबर क्वेश्चन देखिए, Rousseau general will stand for. ये मैंने कितनी बार आपको पढ़ाया, यदि आप मेरे साथ बने हुए हैं। जनरल विल जो है, जो यहाँ ए में है, वो बताता है बेसिकली जब सभी लोग पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी में, डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी कह लीजिए, दोनों ही वहां मिल करके सबके बारे में सोचते हैं, केवल अपने बारे में नहीं, समाज के बारे में भी, अल्ट्रुइज्म से गाइडेड होते हैं, अपने हायर सेल्फ से गाइडेड होते हैं, तब जब मिल करके वो जो डिसाइड करते हैं, जो लॉ बनाते हैं, वो जनरल विल से फ्लो करता है। मतलब जनरल विल मतलब ये वो विल है जो कॉमन गुड के लिए है, सबके भले के लिए, वो किसी एक आदमी के भले के लिए नहीं है, और सब कोई मिल करके उसको डिसाइड करते हैं। तो the will of all individual thinking of general and public interest. यदि लोग प्राइवेट इंटरेस्ट में सोचे तो जनरल विल नहीं होता है। Rational will of people in power वो भी नहीं होता। ये सब सब जो है नॉट जनरल विल है। जनरल विल जो है गुड है, वर्चुअस है, सोसाइटी के कॉमन गुड के लिए है, ऑलवेज करेक्ट होता है, वो मतलब सभी के पर्सनल विल से ऊपर होता है और सबके भले के लिए होता है। In direct democracy who among the following takes the decision. ये क्वेश्चन इतना आसान है कि आप इंग्लिश केवल पढ़ेंगे। डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है, जैसे ग्राम पंचायत में सभी लोग आए और हाथ उठा करके डिसीजन लिया पंचायत में, तो यहाँ पे यहाँ masses meet to discuss policies and take decision. तो ये आसान क्वेश्चन है, आप केवल पढ़ के कर सकते हैं। Michael Oxford is associated with ideology of. अब माइकल ऑक्सफोर्ड से दो क्वेश्चन आपको बैक टू बैक आगे भी पूछा गया है। माइकल ऑक्सफोर्ड के बारे में आपको जानना चाहिए। ये दो चीजें इनके बारे में जानिए, एक ये हिस्टोरिकल अप्रोच को इन्होंने अपनाया और दूसरा ये कंजर्वेटिव थे। तो यहाँ पे कंजर्वेटिज्म है तो उसको टिक मार लीजिए कहीं पे। यदि ये भी आ गया कौन से अप्रोच को ये सपोर्ट करते थे, तो historical approach. The first congress of the International Working Men's Association ये जिनेवा में हुआ था 1866 में, इसमें मार्क्स ने भाग लिया था। अब ये बहुत अरबी टाइप का क्वेश्चन है, आपको पूछ दिया है कि मार्क्स ने जो भाग लिया था वो कहाँ पे हुआ था, तो आप गेस कर सकते हैं पेरिस जिनेवा में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, मैं भी कंफ्यूज हुआ था, लेकिन ये जिनेवा में हुआ था 1866 में। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, आपको पता है हैरोल्ड लास्की, यहाँ मैंने सबके इंपॉर्टेंट बुक भी दिए हैं। लास्की का ये बुक आप कभी मत भूलिएगा, एक ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स। उसी तरह मॉन्टेस का ये बुक कभी ना भूलिए, द स्पिरिट ऑफ लॉ। इसी में उन्होंने जो है सेपरेशन ऑफ पावर किया है। सेपरेशन ऑफ पावर जिसपे मॉडर्न डेमोक्रेसी बेस्ड है, मतलब कि मैं बार बार कहता हूं एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट और जुडिशियरी के बीच में जो सेपरेशन ऑफ पावर है ये मॉन्टेस का ही दिया हुआ है। एक क्वेश्चन इसे भी पूछा था कि इन्होंने जो सेपरेशन ऑफ पावर दिया मॉन्टेक्स ने, उसका एम क्या था? उसका एम लिबर्टी था। इंडिविजुअल ऑलवेज ज्यादा फ्रीडम गेन करेगा यदि ये तीनों इंस्टीट्यूशन सेपरेट रहें, तब चेक एंड बैलेंस बना रहेगा और इंडिविजुअल सांस ले पाएगा। यदि ये तीनों एक में चला गया तो टिरेनिकल हो जाएगा।
तो मॉन्टेस को सेपरेशन ऑफ पावर से मिला लीजिए, लास्की जो है ग्रेट प्लूरलिस्ट थे, ऑफ कोर्स थोड़े लेफ्ट ओरिएंटेड, नॉजिक जो है लिबर्टेरियन है, तो इन तीन से आपका जो है काम चल जाएगा। और अभी जस्ट आपने देखा ऑक्सफोर्ड जो है वो कंजर्वेटिज्म को देखते हैं। अब यहाँ पे एक गेम भी आप देख सकते हैं कि यदि आपको एक ही मान लीजिए पता है लास्की प्लूरलिज्म, तो ए का फोर, तो ए के फोर से आपको दो, और देखिए आपने जो है फिफ्टी फिफ्टी गेम खेल लिया। तो इस तरह से आप गेम भी खेल सकते हैं इसमें। द फिलोसफर, चौदह नंबर क्वेश्चन देख रहा हूं, the philosopher have only interpreted the world in various ways, the point is however to change the world, मतलब चेंज इट। तो ये जो यदि आपने मार्क्स को पढ़ा है तो कहीं ना कहीं ये लाइन जरूर टकराएंगे। उनका कहना था कि फिलोसफर या थिंकर कह लीजिए, पॉलिटिकल थिंकर, केवल थ्योरी नहीं बनाना चाहिए, वो समाज को चेंज करने की भी ताकत होनी चाहिए। ये मार्क्स का कहना था। Which of the following about M N Roy is not correct? अब ये तो डिफिकल्ट हो सकता है यदि आपने एम एन रॉय को बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है, मैंने आपको एम एन रॉय पढ़ाया नहीं है, लेकिन यदि आप देखेंगे तो ये सब तीनों ठीक है, आप पढ़ लीजिएगा। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि he was oppose to the view point of materialism. अब देखिए एम एन रॉय एक मार्क्सिस्ट थे, कोई भी मार्क्सिस्ट, कॉमन सेंस की बात है, कभी क्या मटेरियलिज्म से अलग हो सकता है क्या? बाकी सबको वो काट सकता है, जैसे कि डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरिएट उन्होंने नहीं माना, मार्क्स का फिलोसफी जो है वो पूरी तरह से नहीं माना, लेकिन मटेरियलिज्म तो एक कोर है, यदि आप मटेरियलिस्ट नहीं है तो आप मार्क्सिस्ट नहीं हो सकते हैं, इसलिए ये करेक्ट नहीं है। Who among the following did advocate the concept of natural right? Natural right आने पे केवल एक आदमी का नाम सबसे पहले जो जहन में आपके आना चाहिए वो है John Locke. Natural right of life, liberty and property. Natural right proponent, जैसे लॉक का ये कहना था कि नेचुरल राइट नेचर के द्वारा दिए गए हैं, गॉड कह लीजिए, नेचर कह लीजिए, and it is prior to coming of political community, state and government. इसलिए कोई भी स्टेट या गवर्नमेंट नेचुरल राइट को नहीं छीन सकती है। इनफैक्ट उनका कहना था कि हम लोगों ने या पीपल ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया ही है इसलिए जिससे कि उनकी नेचुरल राइट और ज्यादा प्रोटेक्ट हो सके और उसको और वो फ्रीली यूज कर सके। तो John Locke. Which one of the following about American system of judicial review is not correct? ये कहीं ना कहीं इंडिया से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू पहले क्या है कि कोई एक्ट बने या इवन कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर हो, उसको रिव्यू कर सकती है कोर्ट इस बेसिस पे कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार है कि नहीं, और यदि नहीं है तो उसको डस्टबिन में फेंक देगी। इसको जुडिशियल रिव्यू कहते हैं। इंडिया में भी और अमेरिका में भी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जुडिशियल रिव्यू वर्ड ऐसे कुछ खास लिखा हुआ नहीं है। ये कोर्ट ने धीरे धीरे दूसरे दूसरे जो आर्टिकल हैं उससे एक्वायर कर लिया है। बहुत सारे पावर कोर्ट एक्वायर कर लेता है डेमोक्रेसी में, इंडिविजुअल फ्रीडम या समाज को बचाने के लिए एक तरह से गवर्नमेंट से कह लीजिए ऐसे। तो उसी तरह से अमेरिका में भी एक्वायर कर लिया है जुडिशियल रिव्यू का जो पावर है, और वो पावर बढ़ते बढ़ते पहले जो है procedure establish by law law doctrine पे चलता था, बाद में वो ड्यू प्रोसेस डॉक्ट्राइन पे हो गया। मतलब कोर्ट यहाँ तक देखने लगी कि लॉ पहले केवल ये देखती थी जुडिशियल रिव्यू में कि लॉ जो है एक फिक्स्ड जो प्रोसीजर, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर उसके अनुसार से कानून के अनुसार बना है कि नहीं। बाद में ये देखने लगी सबस्टेंटिवली कि वो लॉ बनना चाहिए भी कि नहीं, क्या वो लॉ समाज के लिए अच्छा है कि नहीं है, उसका इसेंस जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन से मिलता है कि नहीं, उसको ड्यू प्रोसेस डॉक्ट्राइन कहते हैं। तो ये ये जो ए पढ़िए, judicial review in America is strengthened by explicit constitutional arrangement, ये नहीं है, ऐसा नहीं है ना इंडिया में है ना वह। इंडिया में आर्टिकल 13(2 जो है उससे जुडिशियल रिव्यू का पावर एक्वायर कर लिया है कोर्ट ने। उसी तरह से अमेरिका में भी आपको देखना पड़ेगा कि उसके कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से, और बहुत सारे जो कोर्ट केसेज हुए बहुत फेमस, उससे उन्होंने एक्वायर किया और धीरे धीरे ड्यू प्रोसेस पे पहुंच गए, जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया। बाकी ये तीनों जो है ये करेक्ट है, लेकिन ये करेक्ट नहीं है। How did William H Riker characterize American federalism in twentieth century? अब ये अर्बिट क्वेश्चन है, चूंकि अर्बिट है इसलिए मैं इसके बारे में ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। इसका कहना है सेंट्रलाइज फेडरलिज्म। अब इतना डीप में कि अमेरिका का फेडरलिज्म हर समय में कैसा कैसा रहा है। यहाँ पे अच्छी बात है कि जो कुछ चीजें हैं उसको जान लीजिए। कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म होता है जब स्टेट या स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट आपस में कम्पीट करते हैं, मतलब एक एक तरह से वन अपमैनशिप होता है, वो अच्छा नहीं माना जाता है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म सभी, जैसे नरेंद्र मोदी जी भी जब बने थे प्राइम मिनिस्टर तो उन्होंने बात की थी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म होना चाहिए। ये ड्रीम होता है कि दोनों मिल करके स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट आपस में जो है लड़ाई झगड़ा ना करे और मिल के काम करें। सेंट्रलाइज फेडरलिज्म जो इंडिया में काफी दिन तक रहा, जहां पे कि सेंटर जो है अपने पास पावर को बहुत ज्यादा सेंट्रलाइज कर लेती है। नेहरू जी के टाइम से इंदिरा गांधी के टाइम में ये काफी ज्यादा रहा। आगे एक क्वेश्चन भी है कि ऐसा क्यों होता है, वो हम लोग देखेंगे। Locke was critical of patriarchy argument of, अब ये देखिए ये क्वेश्चन मैंने कैसे क्रैक किया, मुझे कुछ पता नहीं कि ये पैट्रियार्की आर्गुमेंट किसने दिया था, लेकिन मुझे एक बात पता है कि फिल्मर जो है उसके ही सारे थॉट को लॉक ने अपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी में काटा था। इनफैक्ट फिल्मर जो है उस समय में इंग्लैंड में उन्होंने एब्सोल्यूट मोनार्की का सपोर्ट किया था अपनी थ्योरी में, उसकी उन्होंने धज्जी उड़ा दी थी। तो फिल्मर देखते ही आपको फिल्मर मारना है, बाकी तो वो पैट्रियार्की आर्गुमेंट भी उन्होंने दिया होगा। यहाँ पे फेयरबैक का यहाँ पे ध्यान कीजिए, ये, ये मार्क्स के एक तरह से इंस्पायरर है। मार्क्स ने उन पे थीसिस ऑफ फेयरबैक लिखा है, स्पेलिंग गलत है, ये भी जर्मन थे और ये भी यंग हेगेलियन थे, मतलब हेगल के विचारों को पढ़ते थे, क्रिटिक थे। तो उसको जो है इनके काफी सारे थॉट को जो है मार्क्स ने आगे बढ़ाया, जैसे एलियनेशन एंड ऑल। मॉन्टेस का आपने देख लिया, सेपरेशन ऑफ पावर, और जॉन ऑस्टिन जो है उन्होंने मोनोइस्ट मोनोइस्टिक थ्योरी ऑफ सॉवरेंटी दिया, मतलब मोनोइज्म मतलब कि सॉवरेंटी जो है वो अनडिवाइडेड है, इनडिविजिबल है, एब्सोल्यूट है, डिटर्मिनेट है। और उन्होंने एक बहुत फेमस लाइन भी कहा था जॉन ऑस्टिन ने कि law is the command of the sovereign backed by the sanctions. तो ये याद रख लीजिए, इंग्लिश थे ये। अब यहाँ रीजनरेशन देखिए, the concept of system means a set of elements standing in interaction. तो मैंने कितनी बार कहा है कि सिस्टम क्या होता है, बहुत सारे इंटरकनेक्टेड पार्ट जो आपस में एनर्जी और मैटर एक्सचेंज करते हैं, सब मिल करके एक होल बनाते हैं, उसको सिस्टम कहते हैं। सिस्टम एनवायरनमेंट से इनपुट लेता है और कन्वर्ट करके आउटपुट देता है, एक फीडबैक लूप भी होती है, यही सिस्टम है। तो ये the concept of system means a set of elements standing in interaction, true. The system analysis helps interpret political phenomena in an empirical manner, ये भी ट्रू, लेकिन ये इसको एक्सप्लेन नहीं करता, इसलिए इसका आंसर होगा B. Both A and R are true and R is not the correct explanation of A. यहाँ पे मैं आपको एक बात बताऊं कि SET West Bengal मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ये बी देता है। जो UGC-NET में तो अधिकतर में जहां एक्सप्लेन नहीं भी कर रहा है लेकिन थोड़ा बहुत मिलता जुलता है, वहां ऑप्शन ए हो जाता है जो इलॉजिकल है। अब यहाँ मैच करते हैं, ये भी आसान होना चाहिए लेकिन हो सकता है आपको डिफिकल्ट क्योंकि ये बुक सबका नेम है। तो हटिंगटन ने जो बुक लिखा था वो ये थी, political order in changing society. वैसे हटिंगटन का ये बुक भी आप, ये सारे जो हैं ये डेवलपमेंट, पॉलिटिकल डेवलपमेंट पे लिखने वाले ऑथर हैं। पॉलिटिकल डेवलपमेंट या डेवलपमेंट एंड मॉडर्नाइजेशन थ्योरी कर लीजिए। अब एक बात यहाँ और आपको जानना चाहिए कि डेवलपमेंट मॉडर्नाइजेशन थ्योरी क्या थी। ये सिक्सटीज के जमाने में America world war, sorry cold war का हाइट था, उस समय में ये हो रहा था कि थर्ड वर्ल्ड कंट्री में कम्युनिज्म ना फैल जाए, इसके लिए उन्हें डेवलपमेंट का रास्ता दिखाना पड़ेगा। और डेवलपमेंट क्या होगा, जैसे वेस्टर्न कंट्री ने किया है, पहले पॉलिटिकल मॉडर्नाइजेशन करो, डेमोक्रेसी लाओ, सेपरेशन ऑफ पावर करो, रूल ऑफ लॉ करो, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म करो और अपने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन डेवलप करो और फिर जो है पॉलिटिकल इकोनॉमी के थ्रू जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट करो। ये उसी पे ये सारे थिंकर्स ने बुक लिखा है। हटिंगटन का इसमें आपको याद करना चाहिए। वैसे हटिंगटन ने बहुत फेमस और बुक लिखे हैं जो आपको कंपटीशन में पूछे आते हैं, like clash of civilization and third wave of democratization. लेकिन यहाँ पे एज ए डेवलपमेंटल थिंकर यदि वो आते हैं तो उन्होंने लिखा है political development and political decay 1993 में। ये भी काफी बार पूछा जाता है, आप लोग को भी पूछा गया है West Bengal SET में। लूसियन पाई सबसे बड़े नेम है डेवलपमेंटल थ्योरी में। उन्होंने दो बुक जो उनकी बहुत फेमस है, एक है political culture and political development. ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कल्चर से डेवलपमेंट को जोड़ते थे। और उनका यहाँ पे जो लूसियन पाई का जो बुक है जो हम लोग देखेंगे वो है एस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट। अब देखिए हटिंगटन और इन दोनों से आपको मिल जाएगा। ए का यदि आप फोर जानते हैं तो ए का फोर यहाँ पे है, यहाँ पे है, तो ये दो तो खत्म हो गई फिफ्टी फिफ्टी गेम। और यदि लूसियन पाई ने एस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिकल डेवलपमेंट लिखा है डी का थ्री, तो डी का थ्री, तो ए जो है सही हो गया, बाकी आप मिला लीजिए। एप्टर आलमन ने क्या लिखा है उसको याद कर लीजिए।
अब यहाँ आइए 20 number question, who has said that modern political life comprises group freely combining, dissolving and reformulating according to their particular interest. तो ये जो है एक तरह का ग्रुप थ्योरी की बात हो रही है या प्लूरलिज्म की बात हो रही है। अब ये इन्होंने बेंटले ने कहा, ये अर्बिट क्वेश्चन है। यहाँ पे सेकंड इस पेपर में कम से कम 8-10 अर्बिट क्वेश्चन है और आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसके अलावा सब क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं। In the question given below there are two statement assertion reason. A federal system, अभी हम लोगों ने देखा, a federal system invariably provides for an independent judiciary. ऐसा क्यों होता है वो यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया हुआ है, बिकॉज जुडिशरी सेटल्स इट, वैसे तो इट नहीं लिखना चाहिए, सेल्फ स्टैंडिंग होना चाहिए। It settles dispute between the centre and the constituent unit, इसीलिए जो है जुडिशरी की जरूरत पड़ती है। तो ये ए बिल्कुल सही है, इसका ए आंसर होगा। ये दोनों स्टेटमेंट सही भी हैं और रीजन एजर्सन को एक्सप्लेन भी करता है। ट्वेंटी थर्ड नंबर देखिए, हैरोल्ड लासवेल, लासवेल ने जिन्होंने कि पॉलिटिक्स को डिफाइन भी किया था, तो उन्होंने जो है who gets what when and how जो, जो बुक उन्होंने लिखा था, इंस्ट्रूमेंटल व्यू ऑफ पॉलिटिक्स, तो लासवेल ने ये कहा है कि politics is the study of influence and influenced. तो ए का वन से देखिए क्या बनता है, ये दोनों सही हो गए, ये दोनों खत्म हो गए, 50-50 गेम खेल लिया। बिस्मार्क ने कहा था politics is the science of power, ये आपको वैसे भी पता चल गया क्योंकि दोनों में ही टू है, इसलिए टू तो ऑलवेज करेक्ट है, आपको जानिए चाहे नहीं जानिए, आप ये क्वेश्चन ही आपको बता रहा है कि टू करेक्ट है। अब आपको केवल ये देखना है कि ये ऐसा होगा या ऐसा होगा, बस इतना ही देखना है। तो ये एक्चुअल में क्रॉस है। डिजरेली ने कहा politics as possession of power, तो सी का फोर, सी का ओके, सी का फोर, हम्म, हम्म, ओके, तो सी का फोर यहाँ पे है, तो चलिए डी को मार लीजिए, बाकी देख लीजिएगा। वेबर, इसका मतलब वेबर ने कहा politics as struggle to acquire power and influence power. याद भी कर सकते हैं आप आ, कैसे पॉलिटिक्स को उन्होंने डिफाइन किया। मैंने अपने गाइड में काफी तरीके से बताया है कि कैसे कैसे डेफिनेशन हुई है ये, और लेकिन फिर भी वो पूरा नहीं है, और भी इसमें आप जोड़ सकते हैं। ये बहुत आसान क्वेश्चन 25 नंबर होना चाहिए। जैसे इंडिया को यदि आप इसमें से मैच कीजिए तो इंडिया क्या है, एक फेडरल है, पार्लियामेंट्री है और रिपब्लिक है। तो बी का वन कर लीजिए, तो बी का वन से आपको ये और ये मैच हो गया, ये दो तो खत्म हो गए। अब दूसरा जो है, आप अमेरिका को लीजिए तो फेडरल है, प्रेसिडेंशियल है, रिपब्लिक है, तो ए का थ्री, तो ए का थ्री, लेकिन इससे बात बनी नहीं, तो अब सी पे आइए। यूके को क्या लेंगे, यूनिटरी है, पार्लियामेंट्री है, मोनार्की है, तो सी का टू, तो सी का टू, तो ए, ए सही है। तो ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है क्योंकि आपको तीन जानना है, कई बार चार जानने तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। और फ्रांस यहाँ पे आपको एक नॉलेज दे रहा है कि मिक्स्ड प्रेसिडेंशियल सिस्टम मतलब प्रेसिडेंशियल कम पार्लियामेंट्री रिपब्लिक है।
ये भी आसान होना चाहिए 24 नंबर, क्योंकि टी एच ग्रीन जो है वो बहुत फेमस हैं इस बुक के लिए, पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन के लिए, lecture on principle of public political obligation. तो ए का वन, ए का वन और आपका वाओ, ये तो इजी क्वेश्चन हो गया क्योंकि इसी से आपका जो है क्वेश्चन ही बन गया। अब आप इसको जस्ट जो है देख लीजिए, बी का थ्री है, इटर्नल कॉन्शियसनेस जो है मैकियावेली कॉन्सेप्ट है, सी का टू है, authoritative allocation of value famous definition जो है पॉलिटिक्स का ईस्टन ने दिया था, और प्रिजन डायरी मैंने अभी आपको बताया ग्राम्स्की, इसको कई जगह जो है ग्राम्स्की, ग्राम्स्ची भी इसको प्रोनाउंस किया जाता है, एस सी आई को ची से ग्राम्स्ची, एनीवेज प्रिजन डायरी। अब यहाँ पे आइए 26 नंबर, ये भी ये थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है क्योंकि ये सब बहुत फेमस जो है वो नहीं है। ये भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट, अभी आप लोगों ने देखा लूसियन पाई से लेके हंटिंगटन पॉलिटिकल डेवलपमेंट, ये सब ने भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट में बुक लिखा है। तो आपको ये क्वेश्चन एक तरह से पॉलिटिकल डेवलपमेंट के सारे ऑथर्स का नाम पढ़ा रहा है। इसका सही आंसर ए है, आप जस्ट मैच कर सकते हैं। ए का टू है तो approach to analysis of political development Easton ने लिखा है, बी का वन है, आप मैच कर लीजिएगा, याद भी कर सकते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर देखिए, ये बहुत आसान है क्योंकि ये गवर्नमेंट है, उसके फीचर्स हैं, लाइक पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में जो है पावर फ्यूज हो जाती है। कैसे? क्योंकि लेजिस्लेचर ही एग्जीक्यूटिव बनता है, इसलिए यहाँ पे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच में घालमेल होता है, जो सेपरेशन ऑफ पावर पूरा नहीं होता है। तो ए का वन है, ए का वन से ये दो, तो ये जो है दो तो कट गए इसमें। अब यहाँ देखिए यूनिटरी गवर्नमेंट जो है उसमें कंसंट्रेशन ऑफ पावर होगी, तो बी का थ्री होगा, तो बी के थ्री से तो बी के थ्री से ही आपका काम जो है बन गया। बाकी आप देख लीजिएगा, प्रेसिडेंशियल में सेपरेशन ऑफ पावर बहुत अच्छा होगा और फेडरल गवर्नमेंट में डिवीजन ऑफ पावर होगा। अब ये क्वेश्चन जो थर्टी नंबर है, ये खासा आसान क्वेश्चन है। ये कहता है कि कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल जो है वो अमेंडमेंट से रिलेटेड है। ये इतना आसान है कि मतलब आपको डेफिनेटली पता होगा कि आर्टिकल 368 जो है वो अमेंडमेंट से रिलेटेड है। आर्टिकल 352 जो है वो इमरजेंसी, नेशनल इमरजेंसी से रिलेटेड है। द ड्राफ्टिंग कमिटी, अब ये एक थोड़ा अगेन डिफिकल्ट क्वेश्चन है। आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्टिंग कमिटी, उसके चेयरपर्सन अंबेडकर जी थे, ये पूछा जाता है, ये आसान क्वेश्चन होता है। यहाँ पूछा जा रहा है कि उसमें कितने मेंबर थे, तो ये चेयरमैन और छह मेंबर थे, बहुत आसान नहीं है, डिफिकल्ट क्वेश्चन। अब अगेन यहाँ मैचिंग देखिए, इसमें काफी मैचिंग है। फिर अगेन हंटिंगटन आ जाते हैं। अब यहाँ वो पॉलिटिकल डीके, मैंने जो आपको पहले ही बताया था कि पॉलिटिकल डीके, पॉलिटिकल डीके में उन्होंने ये बताया है कि यदि सोशल मॉडर्नाइजेशन, जिसमें कहते हैं कि मास मोबिलाइजेशन होने लगे, लोग इतने एक्टिव हो जाएं, वो यदि इंस्टीट्यूशनल जो डेवलपमेंट है कि इंस्टीट्यूशन की कैपेसिटी लोगों को न्याय देने की, जस्टिस करने की, या कह लीजिए फैसिलिटी देने की, यदि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन का डेवलपमेंट यदि पीछे पड़ जाए सोशल मॉडर्नाइजेशन से तो पॉलिटिकल डिके शुरू हो जाती है, उनका कहना था। वो जो बुक था ना development and decay, political development and decay, तो ए का वन से आप देखिए कि दो आपको बनते हैं, ये दोनों खत्म हो गए। फ्रेड रिग्स ने वही जिन्होंने कि इकोलॉजिकल दिया था वो भी डेवलपमेंट पे लिखते हैं, उन्होंने डेवलपमेंट ट्रैप का जो है एक कॉन्सेप्ट दिया था। डेवलपमेंट ट्रैप उनका कहना था कि इक्वलिटी और कैपेसिटी उन्होंने लिया था लुसियन पाई से, जो कि कहते हैं कि तीन फीचर होता है किसी भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट का, उन्होंने इसको डेवलपमेंट सिंड्रोम कहा था, equality, capacity and differentiation. Equality मतलब कि आप कह लीजिए रूल ऑफ लॉ, सभी बराबर हैं, डेमोक्रेसी है, सबको पार्टिसिपेशन का मौका है। कैपेसिटी मतलब वही जो अभी हम लोग देख रहे थे कि जो इंस्टीट्यूशन है उसकी कैपेसिटी जस्टिस डिस्पेंस करने की, पब्लिक सर्विस देने की, ये जो इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट कर लीजिए। और डिफरेंशिएशन मतलब कि स्ट्रक्चरल फंक्शनल डिफरेंशिएशन, जो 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 प्रिज्मेटिक सोसाइटी में जहां पे थोड़ा घालमेल होता है। तो ये तीन में से रिक्स का कहना था कि इक्वालिटी और कैपेसिटी में बैलेंस नहीं होगा तो डेवलपमेंट ट्रैप में हम पड़ जाएंगे। तो इन सब से आप मैच कर सकते हैं इतना ज्यादा से। और लूसियन पाई ने तो आपको पता है डेवलपमेंट सिंड्रोम अभी आप देख ही रहे हैं, तो इन तीन से आपको ये मैच हो जाएगा, बहुत आसान है। Which one of the following is the essence of constitutional government. अब कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मायने क्या होता है? जो गवर्नमेंट रूल ऑफ लॉ पे चलती है, कॉन्स्टिट्यूशन पे चलती है, लिमिटेड गवर्नमेंट होती है, कंस्ट्रेंट गवर्नमेंट होती है, जिसके के हाथ पांव बंधे होते हैं, जो आर्बिट्रेरी नहीं होती है, मतलब कुछ भी करे ऐसा नहीं हो सकता, कॉन्स्टिट्यूशन एक घेरा बनाता है। इसमें दोनों ही सही है, presence of effective restraint and procedural and substantive restraint. अब यहाँ ये बहुत कंफ्यूजिंग, ऐसा नहीं देना चाहिए, क्वेश्चन इनवैलिड हो जाएगा। इन्होंने ऑफिशियल आंसर कहा है बी, लेकिन why not सी। बत्तीस नंबर देखिए, चूज द करेक्ट आंसर. तो इसमें ये इतना लंबा है कि मैं पढ़ूंगा नहीं। ये बेसिकली ये कह रहा है कि एक पार्टी को स्टेट पार्टी, आपको पता होना चाहिए कि तीन तरह के पार्टी होते हैं इलेक्शन कमीशन के अनुसार इंडिया में। एक है नेशनल पार्टी, दूसरा है स्टेट पार्टी और तीसरा है रिकॉग्नाइज्ड पार्टी। कोई भी जो है रीजनल पार्टी नाम का कोई चीज है नहीं, लेकिन हम स्टेट पार्टी को रीजनल पार्टी कहते हैं। तीन दोनों ही के जो नेशनल पार्टी के एलिजिबिलिटी और स्टेट पार्टी की एलिजिबिलिटी के कुछ क्राइटेरिया हैं। यहाँ पे आपको स्टेट पार्टी क्राइटेरिया लिखे हैं, ये तीनों सही हैं, ये गलत है कि party should win majority in at least three district panchayat. District panchayat से कोई मतलब है नहीं, इसीलिए वन टू थ्री सही है। अब यहाँ पे इसको आप देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। और नॉट ओनली दैट, आप जरूर नेशनल पार्टी की जो एलिजिबिलिटी है उसको भी यहाँ देख लीजिएगा। मैं चाहता तो मैं यहाँ देता, लेकिन बहुत लंबा हो जाता है, इसलिए मैंने नहीं दिया है। यहाँ पे ये बहुत आसान है, आपको पता है कि जनसंघ जो भारतीय जनता पार्टी की पहले पॉलिटिकल पार्टी थी आरएसएस की, उसके जो है आप इसमें मिला सकते हैं, दीनदयाल उपाध्याय जो हैं वो उसके मेंबर हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो है दांगे, तो ए का टू और बी का थ्री, तो इससे हमारी जो है बात हो जाती है ए का टू एंड बी का थ्री। तो आप इससे बाकी मैच कर लीजिएगा। द बहुजन समाज पार्टी के फाउंडर कौन थे ये हम लोग सब जानते हैं, ये मिस्टर कांसी राम थे जिसको भी मायावती चलाती हैं। Chronologically arrange the following state in order of which they were created. ये तो बहुत फेमस क्वेश्चन है इस टाइप का, आपको हर स्टेट जो इंडिया में क्रिएट हुआ है इसका क्रोनोलॉजी याद रहना चाहिए। आंध्र प्रदेश सबसे पहले और तेलंगाना सबसे बाद में। तो सबसे पहले आपको महाराष्ट्र 1960 में कभी हुई होगी, उसके बाद तो ए से आप वन से शुरुआत कीजिए तो वन में दो हैं। उसके बाद आपको पता है कि हरियाणा, पंजाब हरियाणा 1966 में अलग हुए हैं, तो आप थ्री लेके चलिए, तो वन का थ्री दोनों में ही है, तो इससे बात बनी नहीं। थर्ड आपको पता है गोवा 1987 में, तो फोर लेके चलिए तो फोर इसमें है, इसलिए बी सही हो गए। और तेलंगाना तो 2014 में या 15 में बनी है last. Who among the following scholar is not associated with remarkable studies on role of caste in Indian politics? ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इसमें सभी ने किया है एक्सेप्ट ग्रैनविल ऑस्टिन ने, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन पे स्टडी किया था। Difficult question. Which one of the following is not part of the 11th schedule of the constitution specifying the functions of panchayat? फिर अगेन एक डिफिकल्ट क्वेश्चन, क्योंकि अब पंचायत के क्या-क्या फंक्शन है वो आपको सब लिस्ट याद रखना पड़ेगा। उसमें करीब समझ 29 लिस्ट है, उसमें से लैंड रेवेन्यू और रिकॉर्ड्स उसमें नहीं है, तो ये सब खोजना तो बहुत मुश्किल है। Which one of the following, लेकिन सब डिफिकल्ट है, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, सबको छोड़ भी सकते हैं। Which of the following is not a feature of election system in India? ये आसान क्वेश्चन है, आपको पता है कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज है, सेक्रेट वोटिंग है, रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी है, लेकिन पार्टी लिस्ट सिस्टम नहीं है। लिस्ट सिस्टम जो है वो होती है जहां प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से इलेक्शन होती है। Which parties among the following choices oppose the Constituent Amendment Bill for Women's Reservation in Parliament? आपको पता है कि बहुत सालों से वुमेन की जो रिजर्वेशन बिल है वो पेंडिंग है, जिसमें वुमेन को पंचायत की तरह 33% रिजर्वेशन देने का प्रोविजन है। उसको अपोज करने वाली जनरली जो है सोशलिस्ट पार्टी नॉर्थ इंडिया की होती है, like Rashtriya Janata Dal, Samajwadi party and all, क्योंकि उनका कहना है कि वो इंटरसेक्शन है कास्ट और जेंडर का, उससे जो है वो उनका हार्म होता है सोशल इक्विटी का मामला। तो 39 का जो है 3 एंड 4 है। Which of the following factors can be considered as responsible for the trend of growing centralization in union state relation? अभी मैंने आपको बताया कि आ, हमारे यहाँ काफी सालों तक सेंट्रलाइज्ड फेडरलिज्म रहा है, उसका कारण क्या-क्या रहा है ये आपको पूछ रहा है। Threats to national security and integrity, जब भी ऐसा होगा तो आपको सेंटर को स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। Limited revenue and resource of the state government, ये कारण भी है और उसका इफेक्ट भी है। जब आप ज्यादा सेंट्रलाइज रखेंगे तो उसके पास में रिसोर्सेज कम रहेंगे।
Rule of the same party at centre and large number of state, ये बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। कांग्रेस का सेंटर में भी शासन, स्टेट में भी शासन, यदि ऐसा होगा तो डेफिनेटली आपको जो है वो सेंट्रलाइजेशन होगी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर फिर एक तरह से जो है चीफ मिनिस्टर का बॉस हो जाता है। जबकि यदि अलग अलग पार्टी का राज हो तो प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर का बॉस नहीं होता है। फेडरल स्ट्रक्चर में दोनों बराबर होते हैं। तो ये सब है, लेकिन judgement of Supreme Court of India on role of governor ये बिल्कुल नहीं सही है, इसलिए वन टू थ्री सही है, तो ए सही है इसमें। The total number of ministers including the chief minister in a state cannot exceed 41 number question. चाहे सेंटर में हो चाहे स्टेट में, दोनों में 15% आप याद रखिए। The total number of Lok Sabha member, वहां पे total member of number of Vidhan Sabha. और एक बात यहाँ पे और याद रखिए, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में मेमोरी से बोल रहा हूँ, चेक कर लीजिएगा, इससे जो है 15% लाया गया था सेंटर में। 42 नंबर रीजनरेशन देखिए, the British sovereignty in India continued to exist till the Indian constitution came into force. मेरे अनुसार से ये ट्रू है। इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया, लेकिन उसका एक डोमिनियन स्टेटस था, क्योंकि तभी तक हमारा जो किंग था वो इंग्लैंड का ही किंग था, और जो उसका गवर्नर जनरल था वही जो हमारे यहाँ रूल करता था। जब तक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था तब तक हम रिपब्लिक नहीं हुए थे। और British governor appointed the last governor general of India, ये भी अपने आप में ट्रू है। जो last governor general C Rajagopalachari थे वो भी जो है ब्रिटेन ने ही नियुक्त किया था, तो इसलिए ये दोनों ट्रू है। मेरे अनुसार से ये जो है ये होना चाहिए ए या बी, इस पर डिस्कशन हो सकती है, लेकिन इन्होंने कहा कि ये गलत है तो मैं इसको कंटेंट करता हूं, ये गलत मेरे अनुसार से नहीं है, आप और चेक कर सकते हैं। Which provision of the constitution of India came into force from 26 November 1949, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमारा 26 नवंबर 1949 को ही अडॉप्ट हो गया था। आप, आप नीचे लिखा हुआ देखेंगे, on this day 26 November 1949 we hereby adopt enact and ऐसा लिखते हैं, लेकिन उस दिन उसको लागू नहीं किया गया क्योंकि एक सेंटिमेंटल वैल्यू थी 26 जनवरी के साथ। 26 जनवरी 1930 को लाहौर अधिवेशन में यह फैसला हुआ था कि उस दिन राष्ट्रीय झंडा फहराया जाएगा, तो उसके चलते चूंकि अपने हाथ में हमारा आजादी तो रहा नहीं, लेकिन रिपब्लिक किस दिन से लागू होगा कॉन्स्टिट्यूशन वो तो हमारे हाथ में था, तो हम लोगों ने उसको 26 जनवरी को लागू किया उस पवित्र दिन के याद में। तो 26 नवंबर को कुछ ही धाराएं जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन के लागू हुई, वो थी related to citizenship, election, provisional parliament, temporary and transitional provision, blah blah blah. आप पढ़ लीजिएगा इसको। तो यहाँ पे सिटीजनशिप है उस दिन लागू हुई। अब ये डिफिकल्ट क्वेश्चन हो जाता है। द रिट ऑफ मंडमस, लेकिन ये बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि पांचों रिट कई बार मैंने आपको पढ़ाया है एमसीक्यू डिस्कस करते हुए। मंडमस मतलब होता है we command, और इसमें से जब आप पढ़ेंगे तो ये कहा जा रहा है कि एक इंफीरियर अथॉरिटी, चाहे कोर्ट हो चाहे एडमिनिस्ट्रेशन, उनको कहता है कि तुम अपना लीगल या पब्लिक ड्यूटी करो। जैसे मंडमस के तहत ही कहता है कि इंक्रोचमेंट हटाओ, नाली साफ करो, इस रोड को चौड़ा करो, ये काम करो। करने को जब कहता है तो मंडमस होता है। इसके अलावा इसमें और जो कुछ कुछ है वो आप यहाँ पे जल्दी से देख सकते हैं। क्यू वारंटो का मतलब होता है कि किस राइट से तुम इस ऑफिस को एक्वायर किए हुए हो। हैबियस कॉर्पस का मतलब होता है कि प्रोड्यूस द बॉडी, यदि किसी को डिटेंशन में रख दिया, जेल में रख दिया है प्राइवेट या पब्लिक किसी अथॉरिटी ने, तो उसको हैबियस कॉर्पस जा, जारी हो सकता है। और दो जो है प्रोहिबिशन एंड सर्टोरी, ये लोअर अथॉरिटी या लोअर कोर्ट पे होता है, प्रोहिबिशन में उसके ऑर्डर को रोक दिया जाता है, सर्टोरी में केस अपने यहाँ हायर कोर्ट मंगवा लेती है कि उसको जुरिस्डिक्शन का इशू लगता है। अब यहाँ पे देखिए ये कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से फीचर कहाँ से लिए हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है और बहुत आसान भी ये लगातार पूछा जाता है। फंडामेंटल ड्यूटी हम लोगों ने यूएसएसआर से लिया है, प्रियम्बल यूएसए से, इसी दो से आपका काम बन जाएगा, ए का टू, ए का टू और बी का फोर, तो ए का टू, बी का फोर, इससे आपका ये काम बन गया। तो आप सी देख सकते हैं, directive principle of state policy Ireland से लिया गया और distribution between union and state government Canada से। इनफैक्ट कनाडा से हम लोगों ने स्ट्रॉन्ग फेडरलिज्म भी लिया है, जहां स्ट्रॉन्ग सेंटर होती है, और यूएसए से हम लोगों ने फंडामेंटल राइट्स भी लिया है, जर्मनी से हम लोगों ने इमरजेंसी प्रोविजन लिया है। तो कई जगह से हम लोगों ने उठाया है, इंस्पायर हुए हैं हम लोग। Which of the following statement are true with regard to fundamental duties? अब फिर अगर वही फंडामेंटल ड्यूटी से आती है, आज के डेट में 11 फंडामेंटल ड्यूटी हैं, जिसमें से 10 तो जोड़े गए थे 1976 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, ये पार्ट फोर में है, फाइव में नहीं। तो यहाँ पे देखिए एक गेम आपको मैं बताता हूँ, they are included in part five of the constitution. ये एकदम ग्रॉसली रॉन्ग है क्योंकि पार्ट फोर ए में इसको इंक्लूड किया गया। Part four directive principle of state policy है, उसके ठीक बाद जो है पार्ट फोर ए में डायरेक्टिव फंडामेंटल ड्यूटी रखा गया। अभी तो आपको पता है कि टू रॉन्ग है, तो जि, जिसमें जिसमें ऑप्शन में टू है वो सबको रॉन्ग कर दीजिए। तो ये रॉन्ग हो गया, ये रॉन्ग हो गया, ये रॉन्ग हो गया, केवल एक ही ऑप्शन बनता है इसमें टू नहीं है और आपका सही हो गया, बाकी आपको देखने की भी जरूरत नहीं है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन को टैकल करना चाहिए। इसी इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन एक यह आता है कि कब जो है और कौन सा अमेंडमेंट से इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया। तो इलेवेंथ ड्यूटी जो है पेरेंट का है कि अपने बच्चों को 6 से 14 साल का पढ़ने दें, काम वाम में ना लगाएं, स्कूल भेजें, ये ड्यूटी उनकी है। ये 2002 में 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से जोड़ा गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार UGC-NET में या इधर उधर पूछा गया है। अब यहाँ पे आइए, डिफरेंट टाइप के मोशंस हैं, कुछ फाइनेंशियल कुछ अदर्स। कट मोशन जो होते हैं वो reduction in the amount of a demand presented by government, budget प्रस्तुत करते इसमें सरकार गिर जाती है, जैसा हो गया। प्रिविलेज मोशन होता है कि एमपीज को कुछ प्रिविलेज मिले हुए हैं, यदि किसी ने पब्लिक या इवन कोई मिनिस्टर ने उसका हार्म किया तो प्रिविलेज मोशन आता है। रूल्स ये ये इसमें आ जाएगा, हाउस की प्रिविलेज को यदि किसी ने हार्म किया तो बी का टू, तो बी का टू और ए का बी का टू और ए का थ्री, तो बी का टू और ए का थ्री ये दोनों आ रहे हैं, तो ये थोड़ा और आगे बढ़िए। पॉइंट ऑफ ऑर्डर मतलब होता है raising an objection when a member feels rule of the house are not followed, तो सी का वन, तो सी का वन, सी हो जाएगी। तो मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। कॉलिंग अटेंशन मोशन कोई इंपॉर्टेंट इशू पे जो है मंत्री से स्टेटमेंट मांगा जाता है और उस पर बयान। ये वाले जो है पचास नंबर ये मैं नहीं डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि ये इतना अर्बिट है। अब इस तरह के डिफरेंट प्रोग्राम किस प्लान में आया था, प्लान कब का गायब भी हो चुका है इंडिया में, क्यों क्यों पूछा जा रहा है आई डोंट नो, आप इसका आंसर देख लीजिएगा। Who argued that the staff is an extension, यहाँ तो बहुत सारे इस पे इसमें टाइपो मिस्टेक भी हैं। Staff is an extension of the chief executive personnel, मतलब जैसा चीफ एग्जीक्यूटिव होगा वैसा ही एक ऑर्गेनाइजेशन का स्टाफ हो जाएगा। ये लंडन उर्विक ने कहा है। डिफिकल्ट है, जहां मैं डिफिकल्ट बोल रहा हूं वहां पे आपको कोई अफसोस नहीं होना चाहिए यदि आप नहीं जानते, तो आप नहीं जान सकते इस तरह के। जनरली आपको 99% टाइम आपको पता नहीं होगा और होना चाहिए भी नहीं। The financial power of president of India include, ये बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, कॉमन सेंस आप जानते हैं कि कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया का मैनेजमेंट जो है प्रेसिडेंट के पास में होता है। दो फंड होते हैं, दो खजाना, एक कंटिजेंसी फंड है कहीं अकाल कुछ पेंडेमिक कुछ इस टाइप का आ गया, और एक है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जिसको आप तिजोरी कह सकते हैं, उसको तो पार्लियामेंट से ही आप निकाल सकते हैं। कुछ केसेस में केवल जो है बिना पार्लियामेंट के सैंक्शन के भी निकाला जाता है, जैसे जजेस की सैलरी एंड ऑल, लेकिन अधिकतर केसेस में जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है उससे पार्लियामेंट से परमिशन लेकर के आप खर्च कर सकते हैं, उसी को बजटरी अप्रूवल बोलते हैं। कंटीजेंसी फंड जो है प्रेसिडेंट के डिस्पोजल पे होता है। Recommending introduction of money bill in the Lok Sabha, money bill जो है ऐसा होता है जो पैसे या टैक्स रिलेटेड होता है और उसको बिना प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन के प्रस्तुत नहीं किया जाता, ये भी उनके फाइनेंशियल पावर में आता है। फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280 के तहत प्रेसिडेंट जो है वो नियुक्त करते हैं। फाइनेंस कमीशन बेसिकली स्टेट और सेंटर के बीच में जो टैक्स प्रोसीड होता है उसके डिस्ट्रीब्यूशन और कैसे और कैसे स्टेट को पैसा दिया जा सकता है, ग्रांट इन एड, उन सबका रिकमेंडेशन करता है। तो ये तीनों उसके फाइनेंशियल पावर हैं, लेकिन ये नहीं है मनी बिल को प्रेसिडेंट रिजेक्ट नहीं कर सकता एक बार यदि वो पास हो गया है तो। One two three. Which authority is empowered by Article 138 of the Constitution to enlarge the jurisdiction of Supreme Court of India? मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन को बढ़ाना है। अब यहाँ पे कॉमन सेंस से आप कर सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कॉमन सेंस में बोल रहा हूँ। देखिए इस तरह की पावर कि कोर्ट का जुरिस्डिक्शन बढ़ जाए या दो स्टेट के लिए एक ही हाई कोर्ट हो, इस तरह के जो है केवल पार्लियामेंट छोड़ के किसी को पावर हो सकता है क्या पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में? ये जस्ट कॉमन सेंस है। तो पार्लियामेंट को ही ये जो है पावर है, कोई प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर को थोड़ी हो सकता है। हु सेड ऑर्गेनाइजेशन, अब यहाँ पे भी टाइपो एरर है, organisation is the basic tool by means of which the administration process is kept operating. ये बहुत डिफिकल्ट है, अर्बिट क्वेश्चन है कि ये एमी डिमॉक ने कहा, ये कैसे आप ये सब जान सकते हैं।
ये इतना को ना तो बहुत फेमस है, ना ये कोई फेमस लाइन है। Public management, this is a very very good question. In fact ये आपको नॉलेज देता है। पब्लिक मैनेजमेंट मैंने एक पूरा वीडियो बनाया है कि पब्लिक मैनेजमेंट पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से कैसे, कैसे अलग है। अब यहाँ पे इतना लंबा चौड़ा मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, लेकिन सी पॉइंट पे आइए जो सही है कि public management is the normative orientation of, ये एक तरह का ब्लेंड है, मतलब मिक्सचर है, normative orientation of traditional public administration and instrumental orientation of general management. मतलब ये दोनों। अब इसका मायने क्या है कि बेसिकली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का इसेंस लेता है पब्लिक मैनेजमेंट, कि इसमें पब्लिकनेस होनी चाहिए, पब्लिक स्पिरिटेडनेस होनी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, उसका स्कोप पूरे इन जनरल पब्लिक का है, लेकिन वो उनका उसका जो इंस्ट्रूमेंटल ओरिएंटेशन है वो जनरल मैनेजमेंट के जैसा है। जो मैनेजमेंट की टेक्निक है जनरल जैसे कंपनी को चलाते हैं उसको जो है पब्लिक मैनेजमेंट अपनाता है। तो एक तरह से पब्लिक मैनेजमेंट जो है वो मैनेजमेंट ऑफ पब्लिक इंस्टीट्यूशन है या पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन है। पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन वो है जो पब्लिक के पैसे से चलते हैं या no not for profit organisation होते हैं। एनजीओज भी जो है पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। तो वैसे ऑर्गेनाइजेशन का मैनेजमेंट उसी प्रिंसिपल पे करना जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन करती है, लेकिन तरीके अपनाना वो जो जनरल मैनेजमेंट में है, ये पब्लिक मैनेजमेंट है। It's a very good definition. Who has written gender images in public administration? ये कैमेलिया स्टाइवेंस ने लिखा है, ये बहुत फेमस बुक है, आपको जरूर याद होना चाहिए। Who among the following scholars make a distinction between policy making and executive decision? Again, a Arbit question, very very difficult and Arbit. ये it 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 was uh, it was done by this separation pub, pub, policy making executive decision, Geoffrey Vickers. वैसे जेफरी वाइकर बहुत फेमस है पब्लिक पॉलिसी में, इन्होंने बुक लिखा था the art of judgement, Geoffrey Vickers. तो लेकिन ये इस क्वेश्चन के लिए बहुत डिफिकल्ट है। तो अब ये आइए, बहुत आसान है अगेन। जो फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन बनी थी, अभी तक दो ही बनी है, फर्स्ट 1966 में बनी थी, उसके फर्स्ट प्रेसिडेंट जो है चेयरपर्सन मोरारजी देसाई थे, बाद में वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर शायद बन गए थे। तो उसके बाद जो है के हनुमंथैया जो है उनको बनाया गया था चेयरपर्सन, तो इसलिए सही आंसर है मोरारजी देसाई। जो दूसरा सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन बनी थी 2008 में और उसके चेयरपर्सन थे वीरप्पा मोइली, ये भी कई बार पूछा जाता है। अब यहाँ पे आइए ट्रेजेडी ऑफ द कॉमन्स, ये पढ़ लीजिएगा, ये चीज मैंने यहाँ लिखा है ट्रेजेडी ऑफ द कॉमन्स, जो मुझे लगता है जेरार्ड हैडिन ने ये बुक लिखा था, मैं मेमोरी से बोल रहा हूँ, चेक कर लीजिएगा। ट्रेजेडी ऑफ द कॉमन का वो सारा मीनिंग होता है जो इसमें होता है। इसका सबसे अच्छा समझने के लिए आप ये समझिए कि जैसे ट्रेजेडी ऑफ द कॉमन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल ये हो सकता है कि गांव में मान लीजिए मुखिया ने बोला कि भाई यहाँ पे सब लोग एक एक लोटा जो है दूध देगा और एक बड़ा सा तबेला रख दिया गया है, बड़ा सा बर्तन रख दिया गया और रात में जो अंधेरे में और कोई नहीं जानता है कि कौन दूध डाल रहा है, ऐसा मान लीजिए अरेंजमेंट है। तो कोई एक आदमी सोचता है कि भाई एक लोटा मैं पानी ही डाल दूंगा, क्या होगा, सब तो दूध ही डालेंगे तो थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाएगा। एवरीबडी थिंक्स लाइक दैट और सुबह में उसमें केवल वाटर ही वाटर था, कोई पानी नहीं डाला। This is a tragedy of the common, मतलब rational individual action leading to irrational collective practice. दूसरा ले लीजिए कि गांव में मान लीजिए एक कॉमन जो है वो मैदान है और उसमें घास है, बहुत अच्छा बच्चे खेलते हैं और वहां पे मनाही नहीं है किसी को भी अपने गाय को चराने की, तो एवरीबडी सोचेगा कि क्यों ना सभी मतलब गाय को वहां भेज दिया जाए और सब लोग वहां पे चराने लगे, कोई कंट्रोल नहीं हो, थोड़े दिन में वो बंजर हो जाएगी। तो ये जो है over exploitation of shared environmental resources भी है, failure of international regime to impose rule on use of global commons भी है। ग्लोबल कॉमन मतलब पांच हैं, जैसे डीप सी है, एटमॉस्फेयर है, अंटार्कटिका है एंड लाइक दैट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये आसान क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। The scientific management theory laid stress on, ये सब भी आसान है। साइंटिफिक मैनेजमेंट आपको पता है टेलर का, उसमें यदि आप इन सबको पढ़ेंगे तो सबसे जो अच्छा इसमें आंसर है वो प्लानिंग और स्टैंडर्डाइजेशन, मतलब कि एक स्टैंडर्ड डेवलप करना वर्क का साइंटिफिक वे में और ढेर सारा प्लानिंग करना तब जॉब को करना, यही साइंटिफिक मैनेजमेंट था। The concept of rule of law and its linkage to the judicial control over administration was first theorized by. Rule of law आते ही आपको जो है डाइसी का नाम याद आना चाहिए, एवी डाइसी का, उन्होंने ही रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट दिया था। रूल ऑफ लॉ का मतलब है कि कानून के नजर में सभी बराबर हैं। इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म भी होता है, इसका मतलब ये भी होता है कि आर्बिट्रेरी रूल नहीं बल्कि रूल ऑफ लॉ होगा, कोई ऊपर कोई नीचे नहीं है, सभी बराबर हैं। The concept of public value in public administration is primarily associated with, ये बुक मैंने पढ़ा है इसलिए मैं तो जानता हूं मार्क एच मूर का public value, creating public value नाम है। उनका ये कहना था कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन या पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन का सबसे इंपॉर्टेंट काम जो है वो क्रिएशन ऑफ पब्लिक वैल्यू है। मूर कहते हैं कि पब्लिक वैल्यू क्या है, जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव वैल्यूएबल माने वही पब्लिक वैल्यू है। मान लीजिए कि ऑनेस्टी को माना जाए पब्लिक थ्रू इट्स रिप्रेजेंटेटिव ये डिजायर करे कि पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन को ऑनेस्ट होना है, तो ऑनेस्टी को मेंटेन करना पब्लिक वैल्यू क्रिएट करना है। इसी तरह से transparency, welfare and many other जो है वो हो सकता है पब्लिक वैल्यू और उसको बढ़ाना है। इनका कहना था मूर का कि जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं उनका एम होता है share holders wealth and profit को बढ़ाना, जबकि पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन का पब्लिक वैल्यू को क्रिएट करना। Mark Moore, which of the following statement is not correct? There is a shift from administration. आप सब पढ़िएगा तो आपको सब सही है, आपको बहुत देर लग जाएगा, लेकिन ये इस पे आकर अटक जाइएगा कि liberalisation has little impact on the service delivery system in Indian administration. बिल्कुल रॉन्ग है, बहुत प्रोफाउंड इंपैक्ट जो है एलपीजी का पड़ा है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन का पब्लिक सर्विस डिलीवरी पे, वो मार्केट के बेसिस पे दिया जाने लगा है। इसके अलावा बहुत सारे पब्लिक सर्विस की डिलीवरी अब प्राइवेट सेक्टर के द्वारा दिया जाता है, यूटिलिटी में देखिए, गैस में देखिए, एंड मेनी अदर में।
Which of the following is the essence of Morgenthau's first principle of political realism? अपने बुक 1948 में उन्होंने पॉलिटिक्स अमंग नेशन लिखा था, उसमें उन्होंने छह प्रिंसिपल दिया था क्लासिकल रियलिज्म का। उसमें से फर्स्ट यही था जो यहाँ सी में लिखा गया है कि politics is governed by objective laws which have roots in human nature. कहने का मतलब है कि ह्यूमन के नेचर के जैसा ही नेशन स्टेट का नेचर होता है, ईगोइस्ट, सेल्फ इंटरेस्टेड और बुलिंग, मतलब निगेटिव जिसको पेसिमिस्टिक व्यू ह्यूमन नेचर का लिया गया था, उसी तरह से स्टेट का। और यदि एनार्की हो तो जिसकी लाठी उसकी भैंस हो जाएगी, जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में होता है। तो ह्यूमन नेचर जो होता है ऑब्जेक्टिव होता है, मतलब उसको आप पहचान सकते हैं, ऑब्जेक्टिवली खोज सकते हैं, वो अनचेंजिंग होता है। तो यदि ह्यूमन नेचर के बेसिस पे यदि पॉलिटिक्स का रूल बनाया जाएगा तो वो भी ऑब्जेक्टिव होगा और वो भी अनचेंजिंग होगा। ये उनका फर्स्ट प्रिंसिपल था, जिसको बाद में स्ट्रक्चरल रियलिज्म, जिसको नियो रियलिज्म भी बोलते हैं, केनेथ वॉल्ज का, वो उन्होंने पलट दिया था। उन्होंने इसको, उन्होंने कहा कि not human nature but the anarchical structure and relative power, जो कैपेबिलिटी जो स्टेट के हैं, जो बहुत वेरिएबिलिटी है, इन दोनों के बेसिस पे जो है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का स्टडी करना चाहिए, स्ट्रक्चरल रियलिज्म। अब 63 आइए, ये क्वेश्चन जो है कॉमन सेंस से आप सॉल्व कर सकते हैं। Pacta sunt servanda is a legal principle that expects state to. यदि आप इसको गौर से पढ़ेंगे तो पैक्टा का मतलब होता है पैक्ट, जिस तरह एग्रीमेंट, तो यहाँ एग्रीमेंट केवल एक ही में है, observe treaty to which they are parties, बाकी किसी में पैक्ट का बात नहीं है, इसलिए यही सही है और यही सही है, आपको बाकी जानना भी नहीं है। तो ये डिफिकल्ट है लेकिन कॉमन सेंस से बन सकता है। ये अगेन डिफिकल्ट है। यूएनपीओ बहुत लोग आप में से नहीं जानते होंगे। यूएनपीओ जो है it was conceived of in late 1980s by exiled leaders of people living under communist operation. ये फॉर्मली जो है फाउंड हुआ 1991 में पीस पैलेस हेग में, जहां पहले से जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, एक पीस पैलेस मतलब एक बिल्डिंग है वहां हेग नीदरलैंड में, तो वहीं पे इसको जो है यूएनपीओ को खोला गया। तो unrepresented nations and peoples organisation कहलाता है ये। Joseph Grieco is difficult, very difficult question. Joseph Grieco is known for his view and again very difficult and arbit question. जैसे मैंने आपको बताया था कि 8-9 इसमें जो है अर्बिट क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम है नहीं, उसको आप छोड़ सकते हैं। इनका जो व्यू था वो रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट गेन पे था। यहाँ एक बात आप जान लीजिए तो शायद आपको कहीं हेल्प हो जाए। जोसेफ ग्रीको जो है बहुत इंपॉर्टेंट नियो रियलिस्ट थिंकर है और नियो रियलिज्म में इस पे बहुत चर्चा की जाती है कि जब दो स्टेट या मल्टीपल स्टेट मिलकर के कोई समझौता करते हैं या कोई एग्रीमेंट, मान लीजिए ओजोन होल का ये, तो उसमें जो है क्या स्टेट देखता है, रिलेटिव गेन देखता है या एब्सोल्यूट गेन देखता है। रिलेटिव गेन का मतलब ये है, मान लीजिए इंडिया पाकिस्तान कोई ट्रीटी कर रहे हैं तो इंडिया ये देखेगा कि पाकिस्तान को मान लीजिए फायदा हुआ मान लीजिए इतना, तो हमें फायदा इससे ज्यादा होना चाहिए, पाकिस्तान के मुकाबले हमको ज्यादा फायदा होना चाहिए। तो ये रिलेटिव गेन है। यदि ऐसा देखेगा तो कॉपरेशन बहुत डिफिकल्ट होता है। नियो रियलिज्म ये मानते हैं। एब्सोल्यूट गेन जो लिबरलिज्म मानता है, लिबरल जो थॉट है कि इंडिया को इससे मतलब नहीं है कि पाकिस्तान को इतना फायदा हुआ हमें इतना फायदा हुआ, जब तक हमें कुछ फायदा हो रहा है तब तक हम वो एग्रीमेंट करेंगे। ये एब्सोल्यूट गेन का प्रिंसिपल है। तो ये जोसेफ ग्रेको ने इसी पे काम किया है। द अब चलिए यहाँ पे इसको ही कर लेते हैं। द टर्म फोर्थ वर्ल्ड जो है ना, इंडिजीनियस पीपल, थर्ड वर्ल्ड आपको पता है जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री है डेवलपिंग उनको कहा जाता है। फर्स्ट वर्ल्ड जो है वेस्टर्न नेशन जो डेवलप्ड है उनको कहा जाता है। सेकेंड वर्ल्ड जो रेस्ट वाइल्ड कम्युनिस्ट वर्ल्ड था उसको कहा जाता है। फोर्थ वर्ल्ड जो है जो वर्ल्ड ऑफ इंडिजिनस पीपल है, जैसे इंडिया में, अमेरिका में ट्राइबल, ऑस्ट्रेलिया में एबोरिजिन्स एंड रेड इंडियन, ये सबको उनके दुनिया को फोर्थ वर्ल्ड कहा जाता है। Arrange the chronological order of the following treaty by using the code below. इसमें ए सही है, आप इस चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले anti ballistic missile ABM sign हुआ था, फिर उसके बाद एमटीसीआर रेजिम आया, फिर उसका केमिकल वेपन, और लास्ट में जो है start one, start one, start two. ये तो हम लोगों ने देख लिया। फोर्थ वर्ल्ड जो है ये है। माइकल डोयल का नाम आते ही आपको डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी याद आना चाहिए। डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी क्या था कि डेमोक्रेसी आपस में लड़ाई नहीं करते हैं। वैसे ये बिल्कुल बेकार है, बकवास है। ये निकली थी इमैनुअल कांत के परपेचुअल पीस थ्योरी से, जिन्होंने कहा था कि रिपब्लिक जो है कुछ रूल को फॉलो करें, उन्होंने पांच छह बताया था, तो परपेचुअली पीस मेंटेन किया जा सकता है। Who was the author of United State and the Origin of Cold War? Cold War का नाम आते ही आपको जो है गैडिस का नाम जो है जॉन लुइस गैडिस का याद आना चाहिए। इसको आपने याद कर लिया कि ये कोल्ड वॉर के सबसे बड़े लेखक हैं तो आपका बहुत सारा क्वेश्चन बन जाएगा। ऑपरेशन कैक्टस बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन है बहुत डिफिकल्ट, ये सब डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ये डिफिकल्ट नहीं है। ऑपरेशन कैक्टस जो है 1988 में क्या हुआ था कि श्रीलंका की एक मर्सनरी टाइप की जो जो भाड़े पे जो गुंडे होते हैं वो आकर के उन्होंने मालदीव को एक तरह से तहस नहस कर दिया था। मालदीव इतना छोटा कंट्री है कि वहां कोई नाव से भी आकर के यदि एक हजार दो हजार गुंडे घुस आए तो उस कंट्री को परेशान कर सकते हैं। इस टाइप की कंट्री है, उसको बहुत ज्यादा मिलिट्री है ये सब तो है नहीं। तो इंडियन ऑपरेशन कैक्टस चला, एक तरह का आर्मी पुलिस ऑपरेशन, और भगाया था उसको, फ्री किया था मालदीव को। The Malabar uh, naval exercise was jointly conducted in 2017 by, अब माला ये क्वेश्चन जो कि पुराना है 2017 का है, इसमें तो आंसर इसने दिया यूएसए, जापान, इंडिया, लेकिन इसमें ऑस्ट्रेलिया भी ज्वाइन कर चुका है अब तो चार कंट्री, और यही चार कंट्री मिलके जो है क्वाड भी बनाते हैं, quadrilateral dialogue nation, USA, India, Japan, Australia. ये ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज होती है इन दोनों, इन चारों कंट्री की इंडियन ओशन में।
ये लास्ट स्लाइड है, when was the Mahakali treaty signed between India and Nepal? Very difficult and arbitrary. India Nepal के बीच महाकाली एक नदी है, उसकी वाटर सेट से दोनों कंट्री का डिवीजन पे हुआ था 1996 में। सब याद रखना बहुत ही मुश्किल है। NAM formalise the idea of neo in its, ये भी बहुत डिफिकल्ट है। अब नियो क्या है यदि ये पूछा जाता तो अच्छा क्वेश्चन होता। नियो एक न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर की बात सेवेंटीज में की गई थी। 73 में उस समय में अंकटाड बना था, United Nation Conference on Trade and Development. उसमें जो डेवलपिंग कंट्री या जो डेवलप कह लीजिए इस कंट्री ऑफ द साउथ जो थे, थर्ड वर्ल्ड कंट्री कह लीजिए, उन्होंने कहा था कि हमारा एक न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर जो है वो होना चाहिए जिसमें कि साउथ के कंट्रीज को इकोनॉमिकली तवज्जो मिले, क्योंकि हम जो है रॉ मटेरियल और एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस एक्सपोर्ट करते हैं, उसकी हमको वैल्यू मिलती नहीं है और वही कई गुना कीमत पे हमको फिनिश्ड फॉर्म में खरीदना पड़ता है, जो एक पेरेनियल प्रॉब्लम है। यदि आप कच्चा माल बेचेंगे, जैसे कि किसान जो है कच्चा टमाटर बेचेंगे, मतलब टमाटर बेचेंगे रॉ मटेरियल, तो उनको क्या पैसे मिलेगा, और वही यदि टमाटर प्यूरी और केचप कोई बना के बेचता है तो उससे कितने गुना, एक पोटैटो का क्या कीमत मिलता है आपको आलू का, और वही आलू चिप्स कितना होता है। तो ये वैल्यू एडिशन का एक इतना बड़ा कनुंड्रम है, इस पर सोचने की जरूरत है कि कैसे जो है इसको किया जा सकता है। वही न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर में था, इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर में, बाद में वो टाइम टाइम फिस हो गई। तो ये अल्जेरिस समिट जो हुआ था उसमें इसकी बात हुई थी। डिफिकल्ट है ये क्वेश्चन, डिफिकल्ट नहीं है। India's Look East policy was launch during the prime ministership of, इसमें कंफ्यूजन आपको हो सकता है क्योंकि लुक ईस्ट पॉलिसी 1991 में पीएम नरसिम्हा राव ने लॉन्च किया था। इसका बेसिकली पर्पस ये था कि इंडिया को अपने जो नेबर है साउथ ईस्ट में, इसको एशियन नेशन अभी बोलते हैं, उसके तरफ ध्यान ज्यादा फोकस करने की जरूरत है। बाद में मोदी जी जब आए तो उसको उन्होंने एक नए तरह से रीपैकेज किया, एक्ट ईस्ट पॉलिसी कह के 2014 में, लुक ईस्ट एक्ट ईस्ट। तो वो मोदी जी का कहना था कि अपना डोमेस्टिक प्लस इंटरनेशनल दोनों को मिला करके हम करेंगे एक्ट ईस्ट पॉलिसी। तो ये जो है पीवी नरसिम्हा राव हो गया। Next step in the strategic partnership between India and USA include, ये क्वेश्चन कॉमन सेंस क्वेश्चन है। इंडिया और यूएस के बीच में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की गई है इन सब में, न्यूक्लियर एनर्जी में, स्पेस में, मिसाइल में, तो ऑल ऑफ द अबव। यदि मैंने आपको कई बार कहा है कि यदि ऑल ऑफ द अबव हो या बोथ हो, बोथ तो बहुत कम आप देखने को मिलता है ऑल ऑफ द अबव, तो आपको ठहर जाना चाहिए, उसको निगेट करने से पहले बहुत गौर से सोचना चाहिए, क्योंकि अधिकतर टाइम में ऑल ऑफ द अबव जो है वो सही होता है। So okay dear students, thanks for watching. यदि आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और लोगों को साथ शेयर करें। और यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है गाइड तो कर लीजिए, ये आपको अभी भी हेल्प करेगा। And all the best. Website पे आप लिख सकते हैं, मैं जवाब देता हूँ, ईमेल का जवाब मैं जरूर देता हूँ। ट्विटर के डीएम में जाइए, वहां पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, उसका जवाब देता हूँ। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन इसलिए कीजिए कि मैं सारा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वहीं पे ब्रॉडकास्ट करता हूँ। So okay, bye, see you again. एक दो और एनालिसिस लेके शायद मैं कोशिश करूंगा बिफोर 9 जनवरी। अदरवाइज आप जो UGC-NET के भी मैं कुछ एनालिसिस करूंगा उसको भी आप देखिए, वो भी आपको फायदा करेगा। Bye, good wishes.